Guys, my name is Doctor Shubham muley and welcome back to BioKattaa। तो आज जो है हम rapid revision of important N C E R T line जो है वो करने वाले हैं of chapter that is animal kingdom. ठीक है, तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। ठीक है, उससे पहले शुरू करने से पहले ये मेरी सोशल मीडिया लिंक्स है, यहाँ पे आप मुझे जो है वो फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, तो this is my Instagram and this is my Telegram account. ठीक है, तो यहाँ पे जो है मुझे आप फॉलो कर दीजिएगा इंस्टाग्राम, वहाँ पे आप मुझे कोई भी आपकी क्यूरीज हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं। एंड टेलीग्राम पे जो है वो पीडीएफ्स वगैरह जो है आते रहते हैं, या फिर ऐसे सेशंस की कब होगा क्या होगा ये जानकारी जो है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तो शुरू करते हैं शुरुआत से। ठीक है, सो यहाँ पे देखो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन देखा जाए तो आ, काफी आ, चीजें जो है वो देखी जाती है, जैसे कि arrangement of the cells, body symmetry, nature of coelom, ठीक है, patterns of digestive tract, circulatory system, reproductive system, ये सारी चीजें जो है वो यूटिलाइज करके एनिमल क्लासिफिकेशन यानी कि KINGDOM ANIMALIA का क्लासिफिकेशन जो है वो किया गया है। उसमें सबसे पहली बात आती है that is levels of organisation. तो यहाँ पे कुछ एनिमल्स में हमको लूज सेल एग्रीगेट्स के फॉर्म में सेलुलर सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो देखने को मिलता है, और वो जो है हमें कहाँ पे देखने को मिलेगा, मोस्टली पोरीफेराज में जो है देखने को मिलेगा। ठीक है, कुछ कुछ में क्या हो जाता है कि कुछ सेल्स जो है वो साथ में मिट जाती है and they form a tissue, तो उसमें हमें टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो देखने को मिलता है। ठीक है, तो उसके आगे की CNIDARIA CTENOPHORA जो है वहाँ पे हमको टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलेगा। कुछ कुछ जो है वो सिस्टम बना लेते हैं स्पेसिफिक फिजियोलॉजिकल फंक्शन के साथ, तो उसको अपन organ system level of organisation जो है वो देखने को मिलता है। तो एनिडा और उसके आगे में जो है वो सब में जो है हमको organ system level of organisation जो है वो देखने को मिलता है। सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो अगर भैया ब्लड की सेल्स, ठीक है, या ब्लड जो है वो ऑर्गन्स को नहला रहा है, टिश्यू जो सेल जो है वो ब्लड में सीधा बात कर रहे हैं, यानी में कोई भी उसमें पाइपलाइन सिस्टम या आर्टरीज वेन्स प्रेजेंट नहीं है, तो इसको अपन open type of circulatory system बोलेंगे। मोस्टली आर्थ्रोपोडास में जो है ये open type of circulatory system पाई जाती है। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम जहां पे आर्टरीज वेन्स कैपिलरीज आपको देखने देखने को मिलेगी, तो एनिडाज, मैमल्स या वर्टिब्रेट्स कॉर्डेट्स की अगर हम बात करें तो वहां पे हमको close type of circulatory system जो है वो देखने को मिलती है। अगर आ, बात करें एनी प्लेन, ठीक है, जब भी एनी प्लेन एमसीक्यू आएगा और इक्वल हाफ्स आएगा तो उसका आंसर क्या होगा यहाँ पे, ठीक है, एनी प्लेन एंड वहां पे वो कोई भी इक्वल पार्ट्स फॉर्म नहीं करता है तो वहां पे जो है वो असिमेट्रिकल क्लासिफिकेशन आएगा, PORIFERA में देखने को मिलता है। और ठीक है, when any plane and body को इक्वल हाफ्स में जो है डिवाइड करता है, ऐसा जब पूछा जाएगा तो वहां पे रेडियल सिमेट्री, ठीक है, मोस्टली जो है वो CNIDARIA CTENOPHORA में जो है देखने को मिलता है। साथ ही में जो है इकाइनोडर्मेटा के अडल्ट्स में भी जो है हमको uh, देखने को मिलता है। Then body can be divided into exact, ठीक है, सिंगल प्लेन, ठीक है, ओनली वन प्लेन जब पूछा जाएगा और ओनली वन प्लेन में identical right and left and right half पूछा जाएगा तो उसको अपन बायलैटरल सिमेट्री बोलते हैं। आर्थ्रोपोडास में, मैमल्स में मोस्टली पाया जाता है। सिलोम की अगर बात करें तो बॉडी कैविटी जो है मोस्टली लाइन बाय मेसोडर्म, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, सिलोम बोलते हैं। ठीक है, बॉडी कैविटी को अपन क्या बोलते हैं, सिलोम बोलते हैं। ठीक है, सो अभी किस किस में क्या होता है कि तीनों लेयर्स जब गैस्ट्रुलेशन हो रहा है तो एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मेसोडर्म तीनों लेयर्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, किसी किसी में दो ही लेयर प्रेजेंट होते हैं, तो उसको अपन डिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक उस हिसाब से जो है बोलते हैं। अगर बॉडी कैविटी प्रेजेंट है, ठीक है, तो उसको अपन सिलोमेट बोलेंगे, अगर नहीं है तो उसको अपन असिलोमेट्स बोलेंगे। कुछ कुछ में क्या होता है, कभी कभी बीच में टिश्यूज के पाउचेज जो है नजर आते हैं तो उसको अपन सूडोसिलोमेट बोलेंगे। एंड सूडोसिलोमेट जो है हमको मालूम है कहाँ पे देखने को मिलता है, एस्केलमिन्थेस में देखने को मिलता है। नोटोकॉर्ड की अगर हम बात करें, नोटोकॉर्ड कैसा है, मेसोडर्मली लाइन स्ट्रक्चर है, ठीक है, रॉड लाइक स्ट्रक्चर है, जो dorsal side of embryonic development से जो है वो डेवलप होता है। जिनमें नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है उसको अपन कॉर्डेट्स बोलते हैं, जिसमें नहीं होता है उसको अपन नॉन कॉर्डेट्स बोलते हैं। PORIFERA की बात करें तो they are mostly marine, ठीक है, असिमेट्रिकल एनिमल्स होते हैं। इसमें वाटर कैनाल सिस्टम जो है देखने को मिलता है। इसमें माइन्यूट माइन्यूट पोर्स होते हैं जिसको अपन ऑस्टिया बोलते हैं, जिसके अंदर से पानी जो है अंदर जाता है। उसमें अंदर गैस सेंट्रल कैविटी जो है तुमको नजर आती है, जिसको अपन स्पॉन्जोसील बोलते हैं। और ऊपर एक बड़ा सा होल होता है जिसके से जिससे जो एक्सक्रीशन होता है, ये सारी पचा हुआ जो खाना है या फिर एक्सक्रीशन जो होता है वो बड़े बड़े होल से होता है, उसको अपन ऑस्कुलम बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम है ये फूड गैदरिंग, रेस्पिरेटरी एक्सचेंज या रिमूवल ऑफ वेस्ट में जो है मोस्टली हेल्प करती है। यहाँ पे कुछ स्पेसिफिक सेल्स तुमको देखने को मिलेंगे, उसको अपन कोएनोसाइट्स या कॉलर सेल्स बोलते हैं, ठीक है, जो ये कैनाल्स के आजू बाजू में जो है होती है और वो फूड ट्रांसपोर्ट या मूवमेंट ऑफ वाटर में जो है हेल्प करती है। यहाँ पे स्केलेटन देखने को मिलेगा आपको जो स्पॉन्जिन फाइबर या स्पिकुल से बना होता है। इसके एग्जांपल आप देखोगे तो Sycon, Spongilla and Euspongia. Sycon को स्काइफा बोलते हैं, Spongilla is a fresh water sponge है and Euspongia is a bath sponge है। नेक्स्ट सिलेंट्रेटा, ठीक है, सिलेंट्रेटा की अगर बात करें तो it is a cnidaria, ठीक है, इसको CNIDARIA भी बोलते हैं हम। It is derived from the name that is cnidoblast और निडोसाइट्स, इसमें सेल्स होती है, या उसको अपन निमेटोसाइट्स भी बोलते हैं। स्टिंगिंग कैप्सूल सेल होती है जो टेंटेकल्स के ऊपर उनके प्रेजेंट होती है। किसके लिए काम आती है? एंकरेज के लिए, डिफेंस के लिए, कैप्चर ऑफ प्रे के लिए जो है मोस्टली काम आती है। इसमें जो कैविटी होती है इसको अपन गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी बोलते हैं। इसमें सिंगल ओपनिंग होती है तो इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होती है, इसको अपन क्या बोलते हैं? हाइपोस्टोम बोलते हैं, ठीक है। कोरल्स इसमें प्रेजेंट होता है, कोरल फॉर्म जो है इसमें प्रेजेंट होता है सिलेंट्रेटा में, एंड इसी को अपन क्या बोलते हैं, जैसे कि CNIDARIA में प्रेजेंट होता है। एंड ये किससे बना होता है? कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है, इंपॉर्टेंट एम सी क्यू point. इसमें दो बॉडी फॉर्म तुमको देखने को मिलेंगे, that is polyp and medusa, ठीक है। सो यहाँ पे देखो Physalia Portuguese man of war, Adamsia sea anemone, Pennantula sea pen, Gorgonia sea fan, Meandrina brain coral, ठीक है। तो ये कॉमन नेम उसके हिसाब से आते हैं। तो इसमें जो है वो पोलैप एंड मेडुसा फॉर्म जो होता है वो कैसे होता है, इसको याद में रखने के लिए पोडैप, P M I M P से, ठीक है, ओ, ठीक है, P M I M P से ओ, ठीक है, ऐसा बात बोल सकते हो तुम, ignore my voice, ignore my tone, ठीक है। So polyp produces medusa sexually and medusa produces polyp sexually, and जो दोनों प्रेफर करता है पोलैप एंड मेडुसा फॉर्म उसको अपन क्या बोलते हैं? ओबिलिया बोलते हैं, ठीक है। मेटाजेनेसिस इसको बोलते हैं अपन, transfer of alternation of generation यहाँ पे देखता है, sexual to sexual form, metagenesis Obelia में जो है देखने को मिलता है, दोनों फॉर्म जो है देखने को मिलते हैं। पोलैप फॉर्म आप देखोगे तो आपको जो है वो एडम्सिया में देखने को मिलेगा। मेडुसा फॉर्म जो उल्टा छतरी की तरह होता है, उल्टा छतरी, ठीक है, तो वो जो है आपको मोस्टली जो है वो आ, ठीक है इसमें देखने को मिलेगा, ठीक है, तो ऑरिलिया में देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। CTENOPHORA की बात करें तो CTENOPHORA यहाँ पे इसको सी वॉलनट्स या कॉम जेलीज अपन बोलेंगे। These are exclusively marine, इससे आंसर आ जाएगा आपका CTENOPHORA, ठीक है। Radially symmetric animals, diploblastic organisms with the tissue level of organisation, ठीक है, radially symmetrical diploblastic animals. Body में यहाँ पे एक एक्सटर्नल रोज मिलेंगे आपको, इसको अपन क्या बोलते हैं? सीडिएटेड कॉम्प्लेक्स बोलते हैं, ठीक है।
इसमें इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स बायोल्यूमिनेंस देखने को मिलता है, ठीक है, जो अंधेरे में भी चमकता है, और ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है इसका। रिप्रोडक्शन ओनली सेक्सुअल मींस, ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है इसका, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना। CTENOPHORA का important characteristics bioluminescence and only sexual reproduction, sexes यहाँ पे सेपरेट नहीं होते, हर्माफ्रोडाइट होता है। इसके एग्जांपल ले लो प्लूरोब्रैकिया एंड टीनोप्लाना, ठीक है। चलो इसके बाद आ जाएगा PLATYHELMINTHES. PLATYHELMINTHES की अगर बात करें so these are the dorsoventrally flattened body, इसको इसके लिए क्या बोलते हैं अपन, फ्लैटवर्म्स बोलते हैं। फ्लैटवर्म देखा जाए तो these are the bilaterally symmetrical triploblastic animals होते हैं, first triploblastic, and these are acoelomates. पा ध्यान में रखना है, PLATYHELMINTHES असीलोमेट्स, ठीक है। And with organ level of organisation, ये भी काफी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। हुक्स एंड सकर्स यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, तो पैरासाइटिक फॉर्म से ये एक्टोपैरासाइट्स मोस्टली देखने को मिलता है इसमें। स्पेशलाइज्ड सेल्स इसमें होती है फ्लेम सेल्स, जो ऑस्मोरेगुलेशन और एक्सक्रीशन के काम आती है। फर्टिलाइजेशन यहाँ पे इंटरनल देखा जाएगा, डेवलपमेंट जो है वो लार्वल स्टेजेस के थ्रू होती है। एग्जांपल टाइनिया एंड फैसियोला, ठीक है, टेपवर्म एंड लिवर फ्लूक। मेरा और एक channel guys, YouTube channel that is ekattaa guys, ठीक है, तो इसमें मैं एंटरटेनिंग वीडियोस बनाता हूँ, साथ ही मैं आपके लिए इसमें यहाँ पे एक सीरीज आती है that is as the stress, तो आप जो है ये चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या फिर आप ekattaa सर्च करके भी इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। एस्केलमिन्थेस की अगर बात करें, नेक्स्ट प्राइम आता है, यहाँ पे जो है वो सर्कुलर इन कॉन्स्टिट्यूशन होता है, तो इसको अपन राउंड वर्म्स बोलते हैं। यहाँ पे organ system level of organisation यहाँ पे देखने को मिलेगा सबसे पहले हमको, and bilaterally symmetrical triploblastic and pseudocoelomate, this is very important point. तो इसको कैसे याद में रखना है, पा, ठीक है, तो इसको कैसे याद में रखना है आप करो, ठीक है। तो जब भी आपको ये पूछा जाएगा, ठीक है, जब भी आपको पूछा जाएगा पा और आप, तो इससे जो है आप याद में रख सकते हैं, ठीक है। जब भी एस्केलमिन्थेस सूडोसिलोमेट या सूडोसिलोमेट एस्केलमिन्थेस, ठीक है, ये ध्यान में रखना, ये काफी बार जो है वो एम सी क्यू पूछा जाता है। नेक्स्ट, ठीक है, एलिमेंट्री कैनल यहाँ पे देखा जाए तो कंप्लीट होती है with well developed muscular pharynx, ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट फीचर है इसका। सेक्सेस यहाँ पे जो है वो सेपरेट होते हैं, ठीक है, सो डायोशियस होता है, मेल अलग होता है, फीमेल अलग होता है, ठीक है। एंड uh, यहाँ पे ऑफन फीमेल जो होती है वो लंबी होती है, मेल जो होता है थोड़ा सा टेढ़ा होता है टेल की तरफ, ठीक है। एंड एस्केरिसिस यहाँ पे एग्जांपल देखो, Ascariasis round worm, Wuchereria filarial worm, Ancylostoma जो होता है वो हुक वर्म आ जाएगा। नेक्स्ट एनिलिडा की बात करें तो यहाँ पे organ system level of organisation यहाँ पे देखने को मिलता है, bilateral symmetry, triploblastic metamerical segmentation यहाँ पे इंपॉर्टेंट लाइन है, and this are the coelomate animals. यहाँ पे body surfaces distinctly mark out into the segments और metamers, hence they are known as Annelida, ठीक है, एनुअल रिंग्स होती है इसलिए इसको एनिलिडास कहा जाता है। ओके चलो, they possesses longitudinal and circular muscles which help in locomotion, ठीक है। एक्वेटिक एनिमल एनिलिडास देखोगे आप तो नेरेसिस इसमें क्या होते हैं, लैटरल अपेंडेजेस होते हैं जिसको अपन क्या बोलते हैं पैरापोडिया, जो स्विमिंग में हेल्प करते हैं, ठीक है। नेफ्रिडिया यहाँ पे होता है जो ऑस्मोरेगुलेशन और स्विमिंग में मोस्टली सॉरी एक्सक्रीशन में मोस्टली हेल्प करता है।
यहाँ पे न्यूरल सिस्टम आप देखोगे तो पेयर्ड गैंग्लियन होता है, ठीक है। ये लैटरल नर्व से जो है डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड जो है बनाते हैं, very important M C Q point. Example Nereis, Pheretima earthworm and Hirudinaria this blood sucking leech. Next Arthropoda की बात करें, it's the largest phylum and two third of all the species are earth of Arthropoda, two by three, ठीक है। बॉडी जो होती है वो covered by chitinous exoskeleton, very important M C Q point. यहाँ पे सेंसरी ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, that is antenna. Eyes जो होती है वो कंपाउंड होती है। यहाँ पे एक बैलेंसिंग ऑर्गन प्रेजेंट होता है, that is statocyst, ठीक है, स्टेटोसिस्ट बोलते हैं उसको या बैलेंस ऑर्गन बोलते हैं जो इसमें प्रेजेंट होता है। रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स यहाँ पे देखोगे तो सारे दिखेंगे मिलेंगे आपको, gills, book gills, book lungs and tracheal system. Excretion होता है थ्रू the Malpighian tubules और इसमें Apis, honeybee, Bombyx, silkworm, Laccifer lac insect, Anopheles, Culex and Aedes mosquitoes यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसके बाद मोलस्का की बात करें तो Mollusca bilaterally symmetrical, triploblastic and coelomate animals होते हैं ये, ठीक है। बॉडी यहाँ पे कैलकेरियस शेल होता है इसके around, these are unsegmented bodies, ठीक है। यहाँ पे हेड, मस्कुलर फुट और विसरल हम्प में जो है ये डिवाइड की जा सकती है। सॉफ्ट होते हैं, काफी स्पॉन्जी होते हैं एंड इनके अराउंड जो है वो मेंटल होता है ओवर the visceral hump और बीच में जो कैविटी होती है उसको अपन मेंटल कैविटी बोलते हैं, जिसमें क्या होता है गिल्स प्रेजेंट होता है, ठीक है। यहाँ पे माउथ ऑर्गन, यहाँ पे फाइल लाइक माउथ में जो है वो file like rasping organ present होता है जिसको अपन रेडुला बोलेंगे। एग्जाम्पल दे दो, पीला का एप्पल स्नेल, पिंक्टाडा का पर्ल ऑयस्टर, सेपिया का कटल फिश, ऑक्टोपस का डेविल फिश एंड चाटोप्लूरा का काइटॉन, ठीक है। इकाइनोडर्मा की बात करें तो this animals have endoskeleton of calcareous ossicles. The adult यहाँ पे देखने को मिलेगा तो यहाँ पे कैसे होते हैं रेडियल सिमेट्रिकल, मैंने पहले भी बताया आपको, adult are radial symmetrical, larval जो होता है वो बायलैटरल सिमेट्रिकल होता है। मोस्ट डिस्टिंक्टिव फीचर इकाइनोडर्मा से क्या है, presence of water vascular system, ठीक है, जो किसमें हेल्प करती है, लोकोमोशन में हेल्प करती है, capture and transport of food and respiration में भी ये हेल्प करती है। डाइजेशन यहाँ पे जो है वो कंप्लीट होता है, फर्टिलाइजेशन यहाँ पे एक्सटर्नल देखने को मिलता है यहाँ पे, ठीक है, काफी important M C Q point. And and development जो होती है वो इनडायरेक्ट होती है विद फ्री स्विमिंग लार्वा। यहाँ पे एग्जांपल देखो, Asterias starfish, Echinus sea urchin, Antedon sea lily, Cucumaria sea cucumber and Ophiura brittle star. Hemichordata, these are the worm like marine animals, ठीक है, मराइन होते हैं। Organ system level of organisation यहाँ पे देखने को मिलेगा, bilateral symmetrical, triploblastic and coelomate animals. Body is cylindrical होती है, composed of anterior proboscis, collar and long tongue, ठीक है, long tongue trunk, okay. Circulatory system open type, important M C Q point, Arthropodas and Hemichordata open type. Respiration takes place through the gills, excretion organ is proboscis gland. Sexes separate होते हैं, मतलब मोनोशियस होते हैं एंड यानी यूनिसेक्सुअल होते हैं। Fertilization external, development is indirect. Balanoglossus, saccoglossus, Vidya Balan ने ग्लास पहने तो सक्कू ने भी ग्लास पहने, ठीक है। कॉर्डेटा की बात करें तो Chordata belonging to phylum Chordata are fundamentally characterized by presence of notochord, ठीक है। इसमें कैसा होता है, डॉर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड पड़ता है with a paired pharyngeal gill slits. Non chordates में कैसा होता है, वेंट्रल सॉलिड नर्व कॉर्ड होता है, डबल नर्व कॉर्ड होता है, ठीक है, और वहां पे गिल स्लिट्स प्रेजेंट नहीं होते। यहाँ पे आपको पोस्ट एनल टेल मिलेगी, नॉन कॉर्डेट्स में आपको नहीं मिलेगी। क्लोज सर्कुलर सिस्टम सारे कॉर्डेट्स में पाई जाती है। यहाँ पे तीन सब फाइलम में ये कॉर्डेटा डिवाइड हो चुका है। यूरोकॉर्डेटा, इसी को अपन ट्यूनिकेटा बोलते हैं क्योंकि इसके अराउंड एक लेयर होता है, इसको अपन ट्यूनिकेट बोलते हैं। And Cephalochordata and Vertebrata, Urochordata, Cephalochordata and Vertebrata. Urochordata की यहाँ पे क्या होता है कि नोटोकॉर्ड जो प्रेजेंट होता है वो ओनली लार्वल टेल में प्रेजेंट होता है एंड सेफेलोकॉर्डेटा में through out the life span जो है वो हेड टू टेल रीजन में प्रेजेंट होता है। यूरोकॉर्डेटा का एग्जांपल आप देखोगे तो एस्केडिया एंड सैल्पा, ठीक है, एस्केडिया सैल्पा एंड डोलियम, ठीक है, ऐसाना डोलियो आप ऐसा कर सकते हो, ऐसाना डोलियो या ऐसा डोलियो, ठीक है। सेफेलोकॉर्डेटा ब्रैंकियोस्टोमा, इसी को अपन एम्फिऑक्सस या फिर लैंसलेट जो है वो बोल सकते हैं। साइक्लोस्टोमा यहाँ पे देखा जाए तो ऑल लिविंग मेंबर जो होते हैं यहाँ पे अग्नाथा एंड ग्लैथोस्टोमेटा आएगा, तो अग्नाथा जिसमें विदाउट जॉ होता है ये, ठीक है, विदाउट जॉ, और इनका माउथ जो होता है वो सर्कुलर होता है, इसलिए इसको साइक्लोस्टोमेटा कहा जाता है। This are the ectoparasites जो फिशेज के ऊपर रहते हैं। इलोंगेटेड बॉडी यहाँ पे कितने होते हैं, six to fifteen pairs of gills होते हैं for the respiration. Cranium and vertebral column यहाँ पे कैसे होते हैं, कार्टिलाजिनस होते हैं, ठीक है। और ये कैसे होते हैं, मोस्टली मराइन होते हैं, लेकिन जब उनको स्प्रॉनिंग करना होता है, ठीक है, जब बच्चे देने होते हैं तो फ्रेश वाटर में जाते हैं, और जब बच्चे स्प्रॉनिंग के बाद ये वापस जो है वो वहां पे मर जाते हैं with in a few days, लेकिन बच्चे फिर अडल्ट होने के बाद फिर से सी में वापस आ जाते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने कहा था यहाँ पे सर्कुलर माउथ होता है विदाउट the jaws, इसलिए अग्नाथा कहा जाता है। एंड यहाँ पे देखोगे तो their body is devoid of skulls, scales वहां पे नहीं होते, एंड पेयर्ड फिन्स जो है वहां पे नहीं होते। एग्जाम्पल यहाँ पे देखो पेट्रोमाइजोन, लैम्प्रे एंड मैगजीन को हम यहाँ पे हैक्सिन कहते हैं। तो Petromyzon, lamprey and Myxine hagfish Cyclostoma के एग्जाम्पल है। उसके बाद नैथोस्टोमेटा जॉ के साथ होने वाले, इसमें दो यहाँ पे जो है सुपर क्लास मिलेंगे आपको, जो है पाइसेस में पाया जाता है, पाइसेस एंड एम्फीबियंस, ठीक है। तो पाइसेस में जो है सबसे पहले आपको मिलेगा class that is Chondrichthyes. Marine animals होते हैं, simple body and have a cartilaginous endoskeleton होता है इसमें। माउथ कैसा होता है, वेंट्रली होता है, notochord throughout the life present होता है, gills are slits are separate and without operculum होते हैं कॉन्ड्रिक्टिस में, विदाउट ऑपरकुलम, ठीक है। स्किन टफ होती है एंड यहाँ पे माइन्यूट प्लाकॉइड सेल्स होते हैं। टीथ जो है वो भी प्लाकॉइड सेल्स से ही बनते हैं यहाँ पे, ठीक है। आ, तो यहाँ पे एयर ब्लैडर एब्सेंट होता है, तो इनको बार बार जो है वो तैरते रहना पड़ता है, नहीं तो ये डूब जाएंगे। कोल्ड ब्लडेड होते हैं, ठंडे खून के होते हैं, पॉइकिलोथर्मिस होते हैं। एंड मेल में क्या होता है, पेल्विक फिन्स होती है ना, जो पूंछ वाली फिन होती है ना, उसमें क्लैस्पर्स होते हैं। सो it's identification feature. Example Scoliodon dog fish बोलेंगे, प्रिस्टिस को सॉ फिश बोलेंगे, कार्काडॉन को ग्रेट व्हाइट शार्क बोलेंगे एंड ट्राइगॉन को स्टिंगरे बोलेंगे, ठीक है। ऑस्ट्रिक्टिस की अगर बात करें, it includes both marine and fresh water fishes with a bony endoskeleton, ठीक है। इसमें दोनों देखने को मिलेंगे। बॉडी स्ट्रीमलाइन होते हैं, माउथ यहाँ पे कैसा होता है, टर्मिनल होता है, उसमें कैसा था, वेंट्रल था। यहाँ पे four pairs of gills which are covered by operculum, यहाँ पे ऑपरकुलम प्रेजेंट होता है। Skin covered with cycloid and ctenoid scales आपको जो है यहाँ पे देखने को मिलेंगे। एयर ब्लैडर जो है प्रेजेंट होता है और इसीलिए ये बॉयंसी मेंटेन कर पाते हैं, ये तैर पाते हैं क्योंकि एयर ब्लैडर प्रेजेंट है। Fertilization is external, they are mostly oviparous, अंडे देने वाले होते हैं एंड मोस्टली डेवलपमेंट डायरेक्ट होती है। तो मराइन में कौन कौन से फॉर्म आएंगे, एक्सोक्यूटिस, ये उड़ने वाली फिश है, hippocampus, sea horse, fresh water में लोबियो, कटला, ठीक है, देखने को मिलेंगे तुमको। मृगला भी यहाँ पे यहाँ आ जाएगा। एक्वेरियम में betta fighting fish and Petrophilum is a angel fish, ठीक है, एंजल एंजल एंजल। एम्फीबियंस यहाँ पे ये जमीन पे भी रह सकते हैं, और पानी में भी रह सकते हैं। स्किन कैसी होती है? विदाउट स्केल्स होती है, मॉइस्ट होती है, आई के ऊपर आईलिड्स होती है, ठीक है। टिम्पैनम जो है वो ईयर को रिप्रेजेंट करता है। रेस्पिरेशन बाय the gills होता है, lungs and through the skin. Heart कैसा होता है? थ्री चेंबर होता है, two auricles and one ventricle. Tympanum जैसे कि मैंने बोला था रिप्रेजेंट करता है ईयर को। Alimentary canal, urinary, reproductive tract जो होते हैं वो एक कॉमन चेंबर में ओपन होते हैं, उसको अपन क्या बोलते हैं? क्लोएका बोलते हैं, ठीक है, जो बाहर की तरफ ओपन होता है। यहाँ पे क्या आ जाएगा? Bufo toad, Rana frog, Hyla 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 हुआ हुआ, ट्री फ्रॉग, सैलामेंड्रा सैलामेंडर, ठीक है। एक तो फिश यहाँ पे limbless amphibia, this is very important M C Q point. Reptilia की बात करें तो this are the mostly terrestrial animals, their body is covered by the dry cornified skin, ठीक है, dry cornified skin, epidermal scales और स्क्यूट्स प्रेजेंट होते हैं। हार्ट यहाँ पे थ्री चैम्बर होता है एक्सेप्ट क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल में फोर चैम्बर हार्ट तुमको जो है वो देखने को मिलेगा। This are the poikilotherms. And Chelone turtle, Testudo tortoise, chameleon tree lizard, Calotes garden lizard, Crocodylus crocodile जो है यहाँ पे देखने को मिलेगा। एव्स की अगर हम बात करें तो कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ एव्स जो है वो प्रेजेंस ऑफ फीदर्स होता है, ठीक है, उड़ सकते हैं ये, एंड कुछ कुछ नहीं उड़ सकते उसको अपन ऑस्ट्रिच आएगा, फ्लाइटलेस बर्ड्स में आ जाएगा। Skin is dry without the glands, ठीक है, इसमें कोई भी ग्लैंड नहीं होती एक्सेप्ट ऑयल ग्लैंड प्रेजेंट होती है at the base of the tail. Endoskeleton कैसा होता है? फुल्ली ऑसिफाइड होता है। लॉन्ग बोन्स कैसी होती है? हॉलो होते हैं, उसी के कारण जो है न्यूमेटिक बोन्स प्रेजेंट होते हैं, तो वजन उनका हल्का हो जाता है, उसी के कारण जो है वो उड़ पाते हैं। डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जो है इसमें एडिशनल चेंबर्स तुमको देखने को मिलेंगे, क्रॉप एंड गिजार्ड, जो सेम तुमको ऑर्थोपोडा में भी देखने को मिले थे, ठीक है। Heart is completely four chamber, warm blooded होते हैं, होम्योथर्मिस होते हैं ये, ठीक है। तो एव्स होम्योथर्मिस है, सिमिलर लाइक मैमल्स। यहाँ पे देखो कॉर्वस को क्रो बोलते हैं अपन, कोलुम्बा को पिजन बोलते हैं, पिस्टेकुला को पैरेट बोलते हैं, स्ट्रुतियो को ऑस्ट्रिच एंड पावो को पीकॉक, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना। Mammalia, the most unique mammalian characteristic is the presence of milk producing gland, that is mammary glands. यहाँ पे क्या होता है? हेयर होता है, स्किन यूनिक है, हेयर प्रेजेंट है, एक्सटर्नल ईयर्स एंड पिन्ना यहाँ पे प्रेजेंट होता है। हार्ट यहाँ पे फोर चेंबर्ड, होम्योथर्मिस है as like Aves, respiration through the lungs होता है। सेक्सेस सेपरेट होते हैं, fertilization is internal, they are mostly viviparous, लेकिन वहां पे एक्सेप्शन है uh, जैसे कि ओविपेरस, ठीक है। एग लेइंग मैमल जो है that is platypus, that is ornithorhynchus, egg laying होता है, ये अंडे देता है, ठीक है। uh, साथ ही में एक एंट ईटर भी होता है, एंट ईटर भी जो है वो एग लेइंग मैमल है, ठीक है। विविपेरस मार्कोपस यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, डायरेक्टली यहाँ पे जन्म देने वाले, that is Macropus को कैंगारू बोलते हैं अपन। Pteropus flying fox, Camelus camela, Macaca monkey, Rattus rat, Canis dog, Felis cat, Elephas elephant, Equus horse, Delphinus is common is a common dolphin, ठीक है। तो यहाँ पे जो है Quick Revision ANIMAL KINGDOM की खत्म होती है। तो don't forget to like, share and subscribe to our channel. यहाँ पे जो है सोशल मीडिया की लिंक्स दी है, तो ये देख लो, यहाँ पे मुझे फॉलो कर लो, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। तब तक मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, ठीक है।